हेलो फ्रेंड्स, Denil Classes में आपका स्वागत है। सबसे पहले सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, आपके गणतंत्र दिवस पर Denil Classes की ऐप पर सभी कोर्सेज में 50% डिस्काउंट कर दिया गया है। आप जो भी कोर्स परचेज करते हैं सब में 50% डिस्काउंट कर दिया है, तो आपको सभी कोर्सेज 50% डिस्काउंट के साथ मिल जाएंगे। आप जल्द परचेज कर लें और ऑफर का आप फ़ायदा उठाएं। आज हम 25 और 26 JANUARY के CURRENT AFFAIRS के टॉप 10 प्रश्न देखने वाले हैं, जो आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस हम कब मनाते हैं? अब मैंने आपको बताया था कि राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाते हैं, तो जिस दिन राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है उसी दिन अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस भी मनाया जाता है, आपको ध्यान रखना है। हम बात करें 24 JANUARY को, तो 24 JANUARY को ही अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है, हमको ध्यान रखना है। 2022 की थीम पूछ सकते हैं, थीम क्या है? तो चेंजिंग कोर्स ट्रांसफॉर्मिंग एजुकेशन है। चेंजिंग कोर्स ट्रांसफॉर्मिंग एजुकेशन 2022 की थीम आपको ध्यान रखनी है। अब 2022 से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट डे हैं जो अब तक हमने देख लिए, सारा सब कुछ मैं आपको वापस से रिवाइज करवा देता हूं। पहली JANUARY, फर्स्ट JANUARY की जब हम बात करेंगे तो वैश्विक परिवार दिवस मनाया जाता है। पहली JANUARY को वैश्विक परिवार, ऐसे ध्यान रखना हम पूरे परिवार के साथ उस दिन रहते हैं, तो वैश्विक परिवार दिवस मनाया जाता है। 4 JANUARY को हमने क्या देखा था? 4 JANUARY को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। ब्रेल दिवस आपको ध्यान रखना है। 5 JANUARY पूछे तो विश्व पक्षी दिवस मनाया जाता है। 5 JANUARY को विश्व पक्षी दिवस मनाया जाता है। 6 JANUARY को विश्व युद्ध अनाथ दिवस मनाया जाता है। विश्व युद्ध अनाथ दिवस मनाया जाता है। 9 JANUARY की बात करेंगे तो प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। प्रवासी भारतीय दिवस 9 JANUARY। 10 JANUARY की बात करें तो विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। 12 JANUARY की बात करेंगे तो राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, आपको ध्यान रखना है। बीच में 11 JANUARY राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस, आपको ध्यान रखना है। फिर हम बात करेंगे 15 JANUARY को, जो हमें पता है भारतीय थल सेना दिवस मनाया जाता है। 16 JANUARY की बात करेंगे तो राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस मनाया जाता है। 16 JANUARY राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस मनाया जाता है। 19 JANUARY कोक बोरक दिवस मनाते हैं। कहाँ मनाया जाता है? त्रिपुरा में मनाया जाता है। 23 JANUARY आपको पता है भारतीय पराक्रम दिवस मनाया जाता है और 24 JANUARY को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। तो ये सारे दिवस आपको याद रखने हैं। अगला है कि हाल ही में आईसीसी ने 2021 का सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर किसे चुना है? 2021 का सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर किसे चुना गया आपको बताना है। तो स्मृति मंधाना को चुना गया है। स्मृति मंधाना सही उत्तर होगा।
पाकिस्तान के तेज गेंदबाज शाहीन अफरीदी को 2021 का पुरुष क्रिकेटर ऑफ द ईयर चुना गया है तथा इन्हें सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी दी जाएगी। स्मृति ने राचेल हेहो फ्लिंट ट्रॉफी जीती है। दक्षिण अफ्रीका की लिजेल ली को महिला one day cricketer of the year का अवार्ड मिला है। तो ये सारे अवार्ड हमको ध्यान रखने हैं, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, सारे आपको ध्यान रखने हैं। अच्छा, इसकी पीडीएफ आपको कहाँ मिलने वाली है? तो Denil Classes के टेलीग्राम चैनल पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। हाल ही में पाकिस्तान की पहली महिला सुप्रीम कोर्ट जज के रूप में किसने शपथ ली है? पाकिस्तान की अभी सोमवार को ही लिए, मैं आपको बता दूं तो किसने ली है? आयशा मलिक ने ली है। आयशा मलिक इसका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। और आपको एक फैक्ट और ध्यान रखना है कि सारा गिल है जो पाकिस्तान की पहली ट्रांसजेंडर डॉक्टर भी बन गई हैं। कौन? सारा गिल बन गई, ये भी आप ध्यान रखना। अगला कि एशिया का सबसे लंबा व्यक्ति कौन है जो हाल ही में समाजवादी पार्टी में शामिल हुआ है? एशिया का सबसे लंबा व्यक्ति धर्मेंद्र प्रताप। कौन है? धर्मेंद्र प्रताप हैं, उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले के हैं। धर्मेंद्र प्रताप उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले के, आपको ध्यान रखना है। तो उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले के रहने वाले धर्मेंद्र प्रताप एशिया के सबसे लंबे व्यक्ति हैं। इनकी लंबाई पूछे तो आठ फीट दो इंच है, आठ फीट दो इंच इनकी लंबाई आपको ध्यान रखना है। हाल ही में सैयद मोदी इंटरनेशनल बैडमिंटन का खिताब किसने जीता है? सैयद मोदी इंटरनेशनल बैडमिंटन का खिताब किसने जीता है? पीवी सिंधु ने जीता है। एग्जाम में इस तरह से प्रश्न बन जाते हैं, पीवी सिंधु का संबंध किस खेल से है? तो बैडमिंटन से इनका संबंध है, बैडमिंटन आपको ध्यान रखना है। हाल ही में विश्व की top game publisher company Blizzard को किसने 68.7 अरब डॉलर में खरीदा है? 68.7 अरब डॉलर में खरीद लिया, किसने खरीदा है? माइक्रोसॉफ्ट ने खरीदा, आपको ध्यान रखना है, माइक्रोसॉफ्ट ने खरीदा है। स्थापना पूछ सकता है माइक्रोसॉफ्ट की कब हुई थी, तो 4 अप्रैल 1975 को माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना हुई थी। मुख्यालय पूछे तो वॉशिंगटन अमेरिका में इसका मुख्यालय है। और सीईओ पूछे तो आपको ध्यान रखना है सत्य नडेला इसके सीईओ हो जाएंगे, सत्य नडेला सीईओ हो जाएंगे। अगला प्रश्न है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने इंडिया गेट पर स्थापित अमर जवान ज्योति को किसके साथ विलय कर दिया है? जो इंडिया गेट पर अमर जवान ज्योति है उसको किसके साथ विलय कर दिया आपको बताना है। तो राष्ट्रीय युद्ध स्मारक के साथ विलय कर दिया है, राष्ट्रीय युद्ध स्मारक आपको ध्यान रखना है। नेताजी रिसर्च ब्यूरो द्वारा नेताजी अवार्ड 2022 से किसे सम्मानित किया गया? नेताजी अवार्ड 2022 किसे सम्मानित किया गया आपको बताना है। तो शिंजो आबे को किया गया है। शिंजो आबे कौन है? जापान के पहले ये प्रधानमंत्री रह चुके हैं, जापान के पहले प्रधानमंत्री थे, आपको ध्यान रखना है।
अगला कि हाल ही में भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी कहाँ शुरू की गई है? पैरा बैडमिंटन जो अकादमी है वो कहाँ शुरू की गई है आपको बताना है। तो ये लखनऊ में शुरू की गई है। लखनऊ में आपको ध्यान रखना शुरू की गई है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में शुरू की गई है, ध्यान रखना है। हाल ही में गुड डॉट ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? गुड डॉट ने ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, बनाया किसे आपको बताना है। तो नीरज चोपड़ा को बनाया है। नीरज चोपड़ा आपको ध्यान रखना है। तो 25 JANUARY के टॉप 10 प्रश्न हमने देख लिए। इसी तरह 26 JANUARY के टॉप 10 प्रश्न हम देख लेते हैं। राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय मतदाता दिवस है वो हम कब मनाते हैं आपको बताना है। तो 25 JANUARY को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 25 JANUARY को मनाया जाता है। और 25 JANUARY को ही हमें भारतीय पर्यटक दिवस भी मनाते हैं। 25 JANUARY को दो दिवस हमको ध्यान रखने हैं, मतदाता दिवस भी ध्यान रखना है और भारतीय पर्यटन दिवस भी ध्यान रखना है आपको। कब मनाया जाता है? 25 JANUARY को ही मनाया जाता है, आपको ध्यान रखना है। हाल ही में 20वें ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में किस भारतीय फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है? कौन सी मूवी को मिला है? तो कुझांगल को मिला है। कुझांगल को मिला है, आपको ध्यान रखना है। कुझांगल, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है जो राजस्थान प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाला है, इंडिया लेवल पे भी पूछा जा सकता है और राजस्थान के लिए तो मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाला है। हाल ही में राजस्थान के बूंदी जिले में दलित दूल्हों को घोड़ी पर बैठाने के लिए पुलिस प्रशासन ने किस ऑपरेशन को शुरू किया है? कौन सा ऑपरेशन है, क्या नाम रखा है इसका? तो इसका नाम ऑपरेशन समानता रखा है। ऑपरेशन समानता इसका नाम रखा गया, आपको ध्यान रखना है। पुलिस प्रशासन ने इसके लिए बूंदी के 25 से 30 गांव चिन्हित किए हैं। बूंदी के केपाटन के चढ़ी से पुलिस शुरुआत करेगी, आपको ध्यान रखना है। राजस्थान की पहली गोल्ड माइन कहाँ होगी? पहली गोल्ड माइन लगने जा रही है, तो ये कहाँ होगी आपको बताना है। तो ये राजस्थान की अभ्रक नगरी में होगी। राजस्थान की अभ्रक नगरी कौन सी कहलाती है? भीलवाड़ा कहलाती है। तो भीलवाड़ा में होगी, आपको ध्यान रखना है। यहाँ सोने एवं तांबे के बड़े भंडार मिले हैं। भू सर्वेक्षण विंग ने कोटड़ी के देवतलाई क्षेत्र में 188 हेक्टेयर का एक नया ब्लॉक शुरू किया है। राजस्थान में खनिज एवं भूविज्ञान की स्थापना उन्नीस सौ उनचास में की गई थी। इसका मुख्यालय उदयपुर में स्थित है और एक पंजीकृत कार्यालय जयपुर में भी स्थित है, आपको ध्यान रखना है। अभ्रक नगरी की बात करेंगे तो भीलवाड़ा अभ्रक नगरी हो जाएगी, ये भी आपको ध्यान रखना है।
असम सरकार ने किसे राज्य का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव प्रदान किया है? असम वैभव पुरस्कार किसे दिया गया है? जिन्होंने कैंसर में काफी हेल्प की थी। किसकी बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं रतन टाटा की। रतन टाटा को यह अवार्ड दिया गया है। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा ने यह सम्मान देने की घोषणा की। इनको यह पुरस्कार कैंसर देखभाल में योगदान करने के कारण दिया गया है। रतन टाटा को दिया गया, आपको ध्यान रखना है। हाल ही में ककड़ी और खीरा का सबसे बड़ा निर्यातक कौन सा देश बना है? ककड़ी और खीरा का सबसे बड़ा निर्यातक कौन सा देश बन गया, आपको बताना है। तो भारत देश बन गया है, भारत देश बन गया है। देखो एक चीज ध्यान रखनी है, एक तो रबी की फसल होती है, एक खरीफ की फसल होती है और एक जायद फसलें होती हैं। रबी की फसल की बात करें तो गेहूं, जौ, चना, सरसों, तारा मीरा, ये रबी की फसल होती हैं। खरीफ की फसलें बात करें हम तो मक्का हो गया, गंवार, बाज, बाजरा हो गया, ये खरीफ की फसलें होती हैं। इनके बाद में बात करें जैसे ककड़ी, खीरा, ये सारी जायद फसलें होती है, आपको ध्यान रखना है, इन्हें जायद फसलें कहा जाता है। ऑप्शन ए इसका सही होगा, भारत को, भारत सबसे बड़ा निर्यातक देश बन गया है। अगला कि हाल ही में भारत ने किस राज्य में बने लिविंग रूट ब्रिज के लिए यूनेस्को से विश्व धरोहर टैग की मांग की है? यूनेस्को से विश्व धरोहर टैग की मांग की है, किसके लिए की है? लिविंग रूट ब्रिज जो कहाँ बना हुआ है, कौन से राज्य में बना हुआ आपको बताना है। तो मेघालय में बना हुआ है, मेघालय इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन सही इसका सही उत्तर होगा। अगला कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अपना कांगड़ा ऐप को लॉन्च किया है? अपना कांगड़ा ऐप किसने लॉन्च किया है? तो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने लॉन्च किया है। अब हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने लॉन्च किया है। हिमाचल प्रदेश के बारे में आपको मैं काफ़ी बार बता चुका हूं, ग्रीष्मकालीन राजधानी क्या है, शीतकालीन राजधानी क्या है, मुख्यमंत्री कौन है, राज्यपाल कौन है, काफ़ी बार मैं आपको बता चुका हूं। तो आपको कमेंट बॉक्स में आंसर करना है कि यहाँ की राजधानी क्या है, मुख्यमंत्री कौन है, राज्यपाल कौन है, सारा सब कुछ आपको कमेंट बॉक्स में उत्तर करना है। हिमाचल प्रदेश के बारे में जो जो मैंने आपको बताया सारा सब कुछ आप कमेंट बॉक्स में उत्तर दो। अब कुछ प्रश्न है जो मैं आपको पहले करवा चुका हूं, आपकी तैयारी कैसी है, आप पहले वाला कितना पढ़ रहे हो, इससे सारा सब कुछ मेरे को भी नॉलेज हो जाएगा, आपको भी पता लग जाएगा। राजस्थान का पहला अल्ट्रा थर्मल पावर प्लांट कहां बनने जा रहा है? ये प्रश्न मैं आपको पहले बता चुका हूं, कहां बनने जा रहा है? तो बांसवाड़ा में ये बनने जा रहा है, पहले भी हम कर चुके हैं। और इस तरह के प्रश्न एग्जाम में सीधे सीधे बन जाते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। तो राजस्थान में अक्षय ऊर्जा उत्पादन क्षमता में बढ़ोतरी के लिए 2400 मेगावाट क्षमता का नया ultra super critical thermal power plant बनने जा रहा है। इसमें तीन यूनिट हैं, हर यूनिट 800 मेगावाट की क्षमता की होगी। यह बांसवाड़ा के दानपुर इलाके में बनेगा, बांसवाड़ा के दानपुर इलाके में बनेगा।
अगला है Ratan N Tata the authorised biography पुस्तक को किसने लिखा है? किसने लिखा आपको बताना है। तो डॉक्टर थॉमस मैथ्यू ने लिखा है। डॉक्टर थॉमस मैथ्यू इसका सही उत्तर होगा, ऑप्शन सही इसका सही उत्तर होगा। अगला है कि 2023 में कौन सा देश पहली बार जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में आपको देना है। पहले भी मैं आपको बता चुका हूं, 2023 में कौन सा देश पहली बार जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी करने जा रहा है, पहले हम देख चुके हैं। कमेंट बॉक्स में आपको इसका उत्तर करना है। उत्तर क्या है, सही उत्तर आपको देना है। साथ साथ इस वीडियो को जितना हो सके आपके जो जो फ्रेंड हैं सब में आप शेयर कर दो, आप सब में शेयर कर दो कि आप करंट अफेयर Denil Classes से पढ़ सकते हैं। साथ साथ जैसे ही वीडियो मिले सीधा आप लाइक करना, वीडियो देखते ही लाइक कर दिया करो। Denil Classes यूट्यूब चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जब करो, साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लेना ताकि कोई भी न्यू अपडेट आए वो आपको तुरंत मिल जाए। धन्यवाद।